यदि आप 110 सीसी के सेगमेंट में एक बाइक लेना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो 110 सीसी के सेगमेंट में सबसे ज़्यादा पावर वाली बाइक हो, तो आप bajaj platina 110 कंफर्टेक वाली इस बाइक को भी देख सकते हो, क्योंकि ये 110 सीसी के सेगमेंट में सबसे ज़्यादा पावर और माइलेज वाली बाइक है। ज़्यादा पावर वाली क्यों कहा, वो इस वीडियो में आगे जानेंगे। 2022 में ये बाइक कुछ नए बदलाव के साथ में आई है, वो भी जानेंगे। और इस बाइक के कंपटीटर ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं, उनके साथ में बहुत ही जल्द कंपैरिजन वाली वीडियो आने वाली है। तो सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, technical S H T YouTube channel को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, जिससे नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से new time and new technology के साथ। स्टार्टिंग इसके लुक से करते हैं। ये इस बाइक का ग्रे वाइट ब्लैक कलर है। कंपनी ने यहाँ पर वाइजर लगा कर दिया है जो कि बॉडी कलर में है। यहाँ पर एलईडीज मिलती हैं, डीआरएल नहीं मिलता है। इग्निशन को ऑन करते ही ये जल जाएंगे। कंपनी ने यहाँ पर हेडलाइट हेलोजन में दी है। Non flexible side turn indicator मिलते हैं जिनमें बल्ब का यूज किया है और इनका डिजाइन काफी ज्यादा अच्छा रखा है। फ्रंट में कंपनी ने हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक टाइप 135 mm ट्रेवल वाले सस्पेंशन लगाकर दिए हैं। एंटी स्किड ब्रेकिंग को यहाँ पर मेंशन किया है। नीचे की तरफ रिफ्लेक्टर मिलता है। इस बाइक में दो वेरिएंट आते हैं, एक नॉन डिस्क में और ये डिस्क वेरिएंट है जिसका साइज है 240 mm। आइए अब इसके फ्रंट टायर की बात कर लेते हैं। ब्लेज सीरीज का ये टायर है जिसका साइज है 80 बाई सौ सत्रह इंचेस, जो कि एक जेके कंपनी का टायर है। हाँ, एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिलते हैं। इसके एलॉयज का पैटर्न कुछ इस तरीके का है, मैं आपको यहाँ से भी दिखा देता हूँ। जेके टायर्स यहाँ पर लिखा हुआ है। आइए अब आगे बढ़ते हैं, इसके टैंक के डिजाइन को देखते हैं। यहाँ पर प्लेटिना का स्टिकर लगा है गोल्डन कलर में और ब्लैक कलर और यहाँ पर ग्रे कलर। यहाँ पर टैंक पैड लगा है। 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। लेफ्ट हैंडल पर फीचर बटन देख लेते हैं। यहाँ पर पासिंग स्विच मिल जाता है, low beam high beam switch मिलता है, साइड टर्न इंडिकेटर स्विच मिलता है और एक हॉर्न का स्विच मिलता है। आइए अब देखते हैं इसके राइट हैंडल पर क्या क्या हम लोगों को मिलता है। यहाँ से हेडलाइट को ऑन ऑफ करने के लिए और एक सेल्फ का स्विच मिलता है। ये है इस बाइक का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और मैं आपको इसकी चाबी दिखा देता हूँ जो कि नॉर्मल चाबी है। ये इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो कि सेमी डिजिटल है। एनालॉग में स्पीडोमीटर मिल जाएगा, बाकी की सभी जानकारी आपको डिजिटल में मिल जाएंगी। 110 सीसी के सेगमेंट में इसकी स्टार्टिंग की थी हीरो ने अपनी पैशन प्रो में। हैंडल पर एक प्रोटेक्टर दिया था जो कि आपके हैंड को एयर से प्रोटेक्ट करे। पर्सनली मुझे 110 सीसी के सेगमेंट में ये चीज़ समझ में नहीं आई। हालांकि यदि आप इस बाइक को खरीदते हो और आपको ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है तो आप इसको हटवा भी सकते हो। अब बात करते हैं जहां से इसकी परफॉर्मेंस निकल कर आती है। जी हाँ, इसके इंजन की। सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूं 2022 में भी आपको इसमें कार्बोरेटर मिलता है, जबकि इसका इंजन बी एस है, लेकिन जिन लोगों को फ्यूल इंजेक्शन अच्छा नहीं लगता है उन लोगों के लिए ये बाइक एकदम परफेक्ट है। आप इसमें 100 ml petrol डालकर भी चला सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ये बाइक वैसे तो 110 सीसी के सेगमेंट की है, लेकिन इसका इंजन एक्चुअल में 115.45 सीसी का है। इसका मैक्सिमम पावर 8.6 PS का है और इसका मैक्सिमम टॉर्क 9.81 न्यूटन मीटर का है। इसमें आपको किक स्टार्ट का भी फीचर मिलता है जो कि राइट साइड में लगी हुई है। DTSI technology को यहाँ पर मेंशन किया है जो कि बजाज की खुद की टेक्नोलॉजी है। इस बाइक में सिंगल हॉर्न मिलता है, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ इसमें गियर बॉक्स दिया है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से एक एडिशनल फीचर और भी मिलता है, side stand engine cut off sensor, जो कि 2022 में मैंडेटरी हो गया है। सभी बाइक में ये फीचर आने लगा है। यहाँ पर पिलियन के लिए फुटरेस्ट दिया है अलग ही डिजाइन में। आपको ये डिजाइन कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। रियर सस्पेंशन की बात की जाए तो SOS with nitrox canister, rear wheel stroke of 110 mm travel वाला यहाँ पर सस्पेंशन लगाकर दिया है। सीट काउल पर 110 कंफर्टेक को मेंशन किया है और इसकी सीट का पैटर्न कुछ इस तरीके का है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। इस पर लिखा भी हुआ है कंफर्टेक और इसकी सीट की जो लेंथ है यानी कि लंबाई है वो काफ़ी ज़्यादा है। साड़ी गार्ड मिलता है, लेडी फुटरेस्ट मिलता है। इसके अगर रियर टायर की बात की जाए तो जो फ्रंट में मिलता है वही आपको रियर में भी मिलेगा। जेके कंपनी का टायर है, ट्यूबलेस टायर है, जिसका साइज है अस्सी सौ सत्रह इंचेस। आइए अब इस बाइक की रियर प्रोफाइल देखते हैं, जिसका पैटर्न कुछ इस तरीके का है। बल्ब के साथ में इसकी टेल लाइट मिलती है, साइड टर्न इंडिकेटर मिलते हैं जो कि नॉन फ्लेक्सिबल है, जिनमें बल्ब का यूज किया है। यहाँ पर रिफ्लेक्टर लगे हुए हैं। इसके इंडिकेटर का डिजाइन मुझे पर्सनली काफी ज्यादा अच्छा लगा है। ये है इसका ग्रैब रेल जो कि काफी ज्यादा सॉलिड है। आइए अब राइट साइड से रियर की प्रोफाइल देख लेते हैं जो कि कुछ इस तरीके की है। यहाँ पर साइलेंसर लगा हुआ है जो कि ब्लैक कलर में है। इसके ऊपर मफलर लगा है जो कि क्रोम में है। बहुत अच्छी बात है क्रोम में हो, उस पर स्क्रैचेस इतनी आसानी से दिखते नहीं हैं। राइट साइड से इस बाइक की पूरी प्रोफाइल मैं आपको दिखा देता हूं एक ही फ्रेम में कुछ इस तरीके की ये बाइक लगती है। मुझे पर्सनली इस बाइक का डिजाइन बहुत अच्छा लगा है। बस वो हैंडल के आगे जो लगे हैं ना प्रोटेक्टर, उनको हटवा दो। अब कंपनी ने दिया है तो कुछ सोच समझ कर ही दिया होगा। आइए अब मैं आपको इसका पूरा वॉक अराउंड करके दिखा देता हूँ। राइट साइड से मैंने आपको प्रोफाइल दिखा दी है, लेफ्ट साइड से अब दिखा देता हूँ जो कि कुछ इस तरीके की लगती है। कंफर्ट का तो काफी अच्छी तरीके से ध्यान रखा है कंपनी ने, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर भी कंफर्टेक की बैजिंग लगी हुई है। रबर का यूज किया है। वैसे क्या है, जनरली लोग बाइक लेते हैं और आफ्टर मार्केट इस पर रबर लगवाते हैं, जो कि कंपनी ने खुद ही दिया है। बहुत अच्छी बात है। मैं स्पेशल thanks कहना चाहूंगा शंकर बजाज को, जिन्होंने यह बाइक मुझे प्रॉपर रिव्यू के लिए प्रोवाइड की है। इनका ये शोरूम उत्तर प्रदेश के इटावा जिले के मेन सिटी इटावा में है और इटावा में भी दो जगह, पक्के बाग पर और पक्के तालाब पर। इनका नंबर और इनका एड्रेस आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। यदि आपको बजाज की कोई भी बाइक लेनी हो तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इनके पास बजाज की सभी मॉडल की बाइक ऑल टाइम अवेलेबल होती हैं। यदि कोई पर्टिकुलर आपके हिसाब से मॉडल अवेलेबल नहीं है तो वो बहुत ही जल्द आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा।
यहाँ का स्टाफ काफ़ी ज़्यादा कोऑपरेटिव है, आपको यहाँ से बाइक लेने में कोई भी समस्या नहीं होगी। यदि आप वीडियो देखकर जाएं तो आप हमारा रेफरेंस भी दे सकते हैं कि हमने technical S H T YouTube channel पर वीडियो देखी थी, वो देखकर मैं आया हूं। बहुत ही जल्द बजाज की नई बाइक लॉन्च होने वाली है और कुछ नए बाइक के मॉडल भी आने वाले हैं। उन सभी की वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाएगी। आप technical S H T YouTube channel को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, जिससे मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो आपसे ना छूटे। bajaj platina 100 सीसी के सेगमेंट में भी आती है। 110 को नया लॉन्च किया गया था। इसकी भी वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, लिंक आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यदि आपको लिंक ना मिले तो आप technical S H T YouTube channel को Subscribe कर लीजिए, जैसे ही वीडियो अपलोड होगी वैसे ही नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। टोटल यहाँ पर दो कलर में ये अवेलेबल है, मैं आपको दिखा देता हूँ। जिसका रिव्यू अभी मैंने किया वो थी ग्रे कलर में और एक आता है स्काई ब्लू कलर। आइए बात कर लेते हैं इसकी Price की। दो वेरिएंट्स में ये बाइक आती है। पहला आता है bajaj platina 110 ES drum में, जिसकी ex showroom price Uttar Pradesh Etawah में तकरीबन है पैंसठ हज़ार रुपये के आसपास। और इसमें एक और वेरिएंट आता है जो कि डिस्क वेरिएंट है, जो मैंने आपको अभी दिखाया है, जिसका अभी रिव्यू किया है, उसका नाम है bajaj platina 110 ES disc. इसकी उत्तर प्रदेश इटावा में एक्स शोरूम Price है तकरीबन 68,000 69,000 के आसपास। आरटीओ इंश्योरेंस लगकर ये बाइक ऑन रोड तकरीबन 83, 82 के आसपास आपको मिल जाएगी। ये जो मैंने आपको कीमत बताई है वो समय समय पर ऊपर नीचे होती रहती है। हर स्टेट की, हर डिस्ट्रिक्ट की और हर शोरूम की अलग अलग Price होती है। Price का मैंने आपको रफ आइडिया दे दिया है, आप इसको एक्चुअल Price ना माने। अगर इसकी माइलेज की बात की जाए, आप लोगों का बहुत सारा क्वेश्चन होता है कि इसका माइलेज कितना होगा। मैं आपको बताता हूँ, इसका माइलेज लगभग लगभग 70 के आसपास होगा। बाकी का आपकी राइडिंग पर डिपेंड करता है कि आप इससे कितना माइलेज निकलवाते हो। इस बाइक के बहुत सारी लेटेस्ट एसेसरीज मार्केट में आ गई हैं, उनका Best Offer Buy Link मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पर आप क्लिक करके उनको बेस्ट ऑफर में खरीद सकते हो। 110 सीसी के सेगमेंट की और भी बाइक्स की वीडियो ऑलरेडी चैनल पर अवेलेबल है, जिनका लिंक आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाइक लेने से पहले सबसे पहले आप इन सभी वीडियो को देख लें और उन सभी बाइक्स के साथ में इसका कंपैरिजन भी बहुत ही जल्द आने वाला है, तो आप चैनल को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें, जिससे नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाएगा। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो technical S H T YouTube channel को आप Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।